Hello students, this is video number 15 of laws of motion and third video on problems on pulley motion. इसमें मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि we will discuss some different problems. पिछली बार जैसा नहीं होगा, थोड़ा सा डिफरेंट होगा। कॉन्सेप्ट तो वही है, कंस्ट्रेंट मोशन की इक्वेशन आपको इधर भी चाहिए होगी, बट कंस्ट्रेंट मोशन की दूसरी इक्वेशन, पिछली बार जो प्रॉब्लम्स थी उसके अंदर थ्रेड एक ही यूज होता था, पूरा स्ट्रिंग एक ही यूज हुआ था, जो रोप यूज की थी वो पूरी एक ही घूम रही थी, तो इसलिए हम वहाँ प्रेफर करते हैं, ऐसा नहीं कि वो दूसरे मेथड से नहीं किया जा सकता, बट वहाँ हम प्रेफर करते हैं कौन सा मेथड, पॉइंट मेथड। लेकिन यहाँ पे हम, यहाँ पे थ्रेड एक नहीं होगा, ये थोड़ी डिफरेंट तरह की प्रॉब्लम्स आपको दिखाई देंगी, ठीक है। मैं दो प्रॉब्लम्स डिस्कस करूँगा आपके साथ और आपका कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया हो जाएगा। तो उसके बाद, अ, हम लोग पहले देखते हैं प्रॉब्लम है क्या, फिर मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे आप बोलोगे कैसे डिफरेंट है सर, समझ नहीं आ रहा। तो we will see the problem and then we will understand कि what is the difference between the previous video problems and this video problem. See, this is the problem. इस प्रॉब्लम के अंदर सबसे पहली चीज क्या दिखाई देती है आपको, इसके अंदर क्या दिखाई देता है कि this is how this is different. तो इसके अंदर दो थ्रेड्स है, देखो, एक ये स्ट्रिंग है, एक ये स्ट्रिंग है, दो डिफरेंट स्ट्रिंग्स यूज हुए हैं। अभी तक जितनी प्रॉब्लम्स प्रीवियस वीडियो की थी उनके अंदर एक ही स्ट्रिंग था, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा डिफरेंस है। यहाँ पे वो पॉइंट मेथड इतना सही नहीं रहेगा क्योंकि वो एक थ्रेड पे ही जितने पॉइंट्स हैं वो सारे लेने, तो यहाँ पे दो थ्रेड्स हैं तो दो इक्वेशंस बन जाएँगी, तो फायदा क्या। तो इसलिए हम यहाँ पे कौन सा मेथड लगाएँगे जो हमने पहले सीखा था, रिलेटिव वेलोसिटी वाला। मैं बताता हूं आपको अच्छे से। आप सबसे पहले क्या करो, यहां पे डायरेक्शन मार्क कर लो। इसमें आप देख सकते हो, देखो ये हमारी डायग्राम है जिसके ऊपर हमने बात की थी अभी। अब इस प्रॉब्लम के अंदर क्या दिखाई दे रहा है हमें कि हम यहाँ पे थ्रेड्स दो हैं, एक ये और एक ब्लू कलर वाला, मैंने आपको सेपरेट करके भी बता दिया। टेंशंस की अगर बात करूँ तो यहाँ पे डायरेक्टली नजर आती है आपको कि अगर टी यहाँ है, टी यहाँ है, ठीक है, ये तो सेम थ्रेड है तो इसलिए टी यहाँ पे आएगी, तो ये टू टी होगी। डायरेक्शन अब आपको आनी चाहिए, टू टी, टू टी, हर जगह टू टी है, लिख दो यहाँ टू टी, फाइन। फिर करना क्या है हमने यहाँ पे, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है यहाँ पे, कि हम यहाँ कंस्ट्रेंट की इक्वेशन कैसे लिखेंगे। कंस्ट्रेंट की इक्वेशन लिखने के लिए हम रिलेटिव वेलोसिटी वाला कॉन्सेप्ट या रिलेटिव एक्सेलरेशन वाला कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, जिसमें हमने ये सीखा था कि A P equal to A one plus A two upon two. ये अब आपको देखना पड़ेगा, अगर आपको नहीं आता तो ये आपको देखना पड़ेगा क्योंकि ये हम पढ़ चुके हैं। A P equal to A one plus A two upon two, A P मतलब इसकी मोशन के बारे में बात कर रहा हूं, तो ये कहां, इसकी क्या ली आप, इसकी, इसकी एक्सेलरेशन वही होगी ए ए, तो इसलिए आंसर क्या आएगा इसमें आ गया A P equal to A one plus A P कितना है, माइनस ए ए, ए वन कितना है? माइनस ए बी, माइनस क्यों नीचे जा रहा है? अब नीचे ऊपर का कॉन्सेप्ट आ जाता है, पॉइंट वाले के साथ मिक्स नहीं करना। पॉइंट वाले में इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग का कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग हम प्लस माइनस लेते हैं। यहां पे हम प्लस माइनस ऊपर नीचे के हिसाब से लेते हैं कि ऊपर है या नीचे है। यहां बाई चांस हमने डायरेक्शंस ऐसी ली हुई हैं कि तीनों नीचे हैं, इसलिए तीनों माइनस आएंगे। Minus A B minus A C upon two. So ultimately बन गया A A equal to A B plus A C upon two. That's it. ये आपकी कंस्ट्रेंट की इक्वेशन आ गई। तो ये इक्वेशन हमने डिराइव की। अब नेक्स्ट इक्वेशन कहां से डिराइव करोगे? लाओ ये देखो, टू के जी वाला ब्लॉक, मैं नहीं लिख रहा आप कुछ भी, टू के जी वाले ब्लॉक में एक ही फोर्स दिखाई दे रही है, डायरेक्ट इक्वेशन मैं लिख रहा हूं अभी। टू टी मैंने बताया भी था आपको, ये टू टी है, ठीक है। तो two T equal to two A A, यानी कि T equal to A A आ गया। टू ए ए क्यों? एम ए, ठीक है। तो ये आ गई इक्वेशन नंबर टू, मैं सर्कल करता जा रहा हूं, ठीक है। फिर थर्ड इक्वेशन कहां से लिखेंगे? इधर से लिखो, ठीक है। क्या लिखोगे बताओ, मैं बताता हूं आपको। एटी माइनस, ये देखो एटी माइनस, ये, ये आपने जो ये टी की डायरेक्शन बनाई है, घबराना नहीं, टी की डायरेक्शन ऐसे होती है, दो बनाने पड़ते हैं। ये जो टी की डायरेक्शन है ये पुली के लिए, ये जो नीचे वाला टी है ये ब्लॉक के लिए है। तो eighty minus T equal to eight A, eight A B, ये आ गई इक्वेशन नंबर टू, थ्री रादर, ठीक है। फिर तीसरी इसके लिए लिखो hundred minus T equal to ten A C. सिर्फ इक्वेशंस की कहानी है, nothing is there in this question, ठीक है। यहां से अब फिर से वही रूल है जो हम इतनी देर से सीखते आ रहे हैं। यहां से, यहां से हम, यहां से हम इन तीन इक्वेशन से, वन टू और थ्री से, ठीक है, इन तीन इक्वेशन से इसको सी लिख, इसको, इसको लिख दो आप कुछ भी, इसको लिख दो मोशन की इक्वेशन, ठीक है, एम लिख देते हैं हर बार। तो मतलब हर बार आपने क्या करना है, आपने इन इक्वेशन वन टू और थ्री से आपने ए ए निकालना है, ए बी निकालना है और ए सी निकालना है इन टर्म्स ऑफ टी, और सब्स्टिट्यूट कर देना है इक्वेशन नंबर एम में। इक्वेशन एम मतलब कंस्ट्रेंट मोशन की इक्वेशन, उसमें सब्स्टिट्यूट कर देना। सी लिख दो चाहे, वन टू थ्री को किधर डाल दो, सी में। सी मतलब कंस्ट्रेंट, तो कंस्ट्रेंट की इक्वेशन में डाल दो तो वहां से आपको टी निकल जाएगा। जैसे ही टी निकलेगा, टी की वैल्यू देख लेना, शायद ये आती है two hundred upon twenty three newton, ठीक है। तो ये इसकी इक्वेशन है, यहां से आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। इसमें डिफरेंट क्या था इस क्वेश्चन में और उस क्वेश्चन में, यहां पे हमने कंस्ट्रेंट मोशन का दूसरा कॉन्सेप्ट यूज किया। क्यों किया? क्योंकि थ्रेड्स के कारण, रोप्स के कारण, स्ट्रिंग्स के कारण, दो स्ट्रिंग्स इन्वॉल्व हैं। This is our next problem. It is just a practice problem. I don't think कि इसमें कुछ अलग है पिछली प्रॉब्लम से, थोड़ी सी वेरिएशन है।
इसमें एक एडिशनल बात क्या बोली गई है, कई बार वो लोग ऐसे ही सिर्फ क्वेश्चन को बढ़ाने के लिए काइनेमेटिक्स बीच में घुसा देते हैं। टेंशन और एक्सेलरेशंस तो बोला ही गया है फाइंड करने के लिए। Also it is asked to find the time taken by two K G block to move two metre starting from rest, कि दो मीटर उसको मूव करने में कितना टाइम लगेगा टू के जी ब्लॉक को। और रेस्ट से स्टार्ट हुआ है यानी u equal to zero है, s is equal to U T plus half A T square का फॉर्मूला अगर लगाएँगे, यू अगर जीरो है तो s is equal to half A T square आएगा। ए तो हम निकाल ही रहे हैं, एक्सेलरेशन सारे की निकाल रहे हैं, टू के जी ब्लॉक की भी एक्सेलरेशन निकाल लेंगे। तो जब टू के जी ब्लॉक की एक्सेलरेशन आप निकाल लोगे, जब टू के जी ब्लॉक की आप एक्सेलरेशन निकाल लोगे तो आप मुझे बताओगे कि टू के जी ब्लॉक की एक्सेलरेशन निकल गई तो हम क्या लिखेंगे, एस इज एस गिवन है टू मीटर, तो two is equal to half A A, मान लो ये ए ए है तो ए ए टी स्क्वेयर, तो टी निकल गया। तो मतलब this is only a formality, ये तो ऐसे ही पूछा है आपसे, मेन काम वही है जो हम इतनी देर से करते आ रहे हैं। तो इसलिए प्लीज़ इसको अच्छे से हमने समझना है कि कैसे हम इसको प्रोसीड करेंगे। Nothing is difficult in this question, मैंने आपको बोला पिछला ही कॉन्सेप्ट है जैसा है, लेकिन ये जो प्रॉब्लम पर्टिकुलरली प्रॉब्लम मैंने बनाई है ना यहाँ, this is a very important problem, I have seen this book in many books, ठीक है। तो बड़े अच्छे से इसको सीखो, तो देखेंगे हम कैसे करेंगे। वही सेम रूल, वही सेम रूल, पहले टेंशन्स को लेके मैं बता देता हूं। टी टी, एक टी लिख लो, T T, hence, hence two T, hence two T. देख रहे हो आप, अगर कोई यहां पूछ लेना बाई चांस, यहां फोर टी आएगा, इधर भी दो एरो बनेंगे, जगह नहीं मेरे पास, ऊपर से भी बनेगा, it has to be four T, but पूछा नहीं किसी ने, पूछे कोई कि भाई कितनी यहाँ पे, ये जहाँ पे कुंडी अटकी हुई है इसकी, यहाँ पे कितनी टेंशन पड़ रही है, टोटल फोर्स कितनी न्यूटन में लग रही है, आंसर इज फोर टी। तो टी तो निकालना ही है हमने, तो सारे टी निकल जाएँगे, सारी टेंशन पता चल जाएँगे हमें। तो पहली बात ये एक चीज क्लियर हो गई, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट। अब इसके आगे क्या एक्सपेक्टेड है हमसे, फिर वही कंस्ट्रेंट का कहानी फिर से मैं लिख देता हूं यहां, ए ए देख रहे हो ये पूरा ए, ये वाला स्ट्रिंग जो ऊपर वाला है इसमें सारे में ए ए होगी। नीचे यहां नीचे आए तो कुछ भी मान लो इसको, पिछली बार की तरह ही है ये, सेम, कुछ नहीं है फर्क इसमें और उसमें। इसमें ए बी ले लो, आप बोलते हो सर पिछली बार आपने ऐसे नीचे दोनों लिए थे, इस बार आप इसको ए सी लेके दिखाओ, ऐसे ले लो, ले लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं, कुछ नहीं होने वाला इससे, nothing is going to happen, आप ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। आप बताऊं क्या बनेगा इस, इस, इस सेक्शन के लिए मैं इक्वेशन लिख रहा हूं अभी, इस सेक्शन के लिए, इस सेक्शन के लिए जब कंस्ट्रेंट की इक्वेशन लिखूंगा तो आई वेरी वेल नो कि ये जो पुली है इसकी एक्सेलरेशन खुद की ए ए ही है, you can check that. तो इसलिए इक्वेशन क्या बनेगी, A P equal to A one plus A two upon two, ये फॉर्मूला हमने पढ़ा है पहले। ए पी कितना है, minus A A minus A B plus A C upon two. So A A equal to क्या बना इस केस में, A B minus A C upon two. तो ये बन गई आपकी कंस्ट्रेंट की इक्वेशन। इस बार, इस बार क्यों आपका माइनस ए सी आया, लिया ही तुमने उल्टा। जिसने, देखो मैं बताता हूं, जिसने मान लो ए सी का आंसर जो है, मान लो ए सी का आंसर टेन आता है, मुझे नहीं मालूम क्या आता है, ए सी का आंसर मान लो टेन आता है, जिसने, मैंने जैसे ऊपर लिया तो मान लो टेन आता है मेरा, तो जिसने नीचे लिया होगा उसका माइनस टेन आना चाहिए। तो प्लीज don't confuse yourself, ठीक है। मैंने ऊपर लिया तो मेरा आंसर मान लो टेन आया, तो आपका माइनस टेन आना चाहिए जिसने ऊपर, उस जिसने नीचे लिया होगा। और अगर मेरा आंसर माइनस टेन आया, मतलब नेगेटिव आया, तो आपका पॉजिटिव आना चाहिए जिन्होंने नीचे लिया होगा। This is the only difference, और कुछ नहीं है, और उससे कोई फर्क नहीं पड़ता पूरी कैलकुलेशन में। तो इसलिए मैंने जानबूझ के इस बार चेंज किया पिछले क्वेश्चन से और ये लिखा है। ये आ गई मेरी कंस्ट्रेंट की इक्वेशन, मैंने सी नाम भी जानबूझ के रख दिया कि कंस्ट्रेंट की इक्वेशन है। अब, अब तीन ब्लॉक्स की इक्वेशन लिखनी है मैंने। पहले इस ब्लॉक की इक्वेशन लिख रहा हूं, देखना टू के जी वाले की। टू के जी वाले की इक्वेशन क्या आएगी देखना प्लीज ध्यान से। टू टी माइनस ट्वेंटी, ये नहीं भूलना, पिछली बार ट्वेंटी नहीं आया पिछले क्वेश्चन में क्योंकि तब ये हॉरिजॉन्टल पड़ा हुआ था, इस बार ये भी फोर्स लगा रहा है। तो two T minus twenty equal to two A A, एक इक्वेशन यहां से ए ए निकाल के ऊपर डालना है, हमें मालूम है आप कितनी बार कर दिया ये। सेकेंड इक्वेशन क्या आएगी, सेकेंड इक्वेशन आएगी फिफ्टी माइनस, डायरेक्शन के हिसाब से, क्योंकि आपने ए, ए बी नीचे लिया हुआ इसलिए fifty minus T equal to five A B, this is equation number two. And the third one, third equation क्या आएगी, टी माइनस, ऊपर लिया इसी इस बार आपने, तो T minus, T minus hundred equal to T minus hundred equal to ten A C.
First equation A A equal to I two T minus twenty upon two, फिर आया A B equal to fifty minus T upon five, और third I A C equal to T minus hundred upon ten. इन तीनों को डालो ऊपर, आपका इक्वेशन जो बनेगी वो उसके अंदर सिर्फ टी दिखाई देगा, उसको सॉल्व करो। एक इक्वेशन एक अननोन है, उसके अंदर टी, टी की वैल्यू जैसे ही कैलकुलेट हुई आपको सामने दिखाई दे रहा है कि इन दो तीन इक्वेशंस में जैसे ही डालेंगे उसको टी को, हमें A A, A B, A C मिल जाएगा। जैसे ही ए ए मिल गया, फिर मुझे एक और इक्वेशन याद आई। अब मैं मान के चल रहा हूं कि मुझे ए बी, ए ए निकाल लिया मैंने, तो ए ए जैसे ही निकाल लिया तो मैंने, अ, क्या किया, मैंने जैसे ए ए निकाल लिया तो ए ए निकालने के बाद, ए ए निकालने के बाद मैं इक्वेशन लगाऊंगा S is equal to U T plus half A T square, जिसमें मैं यू की वैल्यू जीरो डालूंगा, जिसमें मैं एस की वैल्यू टू डालूंगा, जिसमें मैं, जिसमें मैं ए की वैल्यू, ए की वैल्यू ए ए के बराबर डालूंगा जो मैंने निकाली होगी, ठीक है, वो जो ऊपर इक्वेशन है उनसे निकाली होगी। ये तीन वैल्यू जैसे ही डालूंगा तो मेरे को टी मिल जाएगा। और क्या चाहिए अब आपको, सारा तो कैलकुलेट कर दिया, एक एक चीज़ आपको दस दस बार मैंने क्लियर कर दी है, अब आपको डिफ़िकल्टी आनी तो नहीं चाहिए, ठीक है। चीज़ें चाहे ये मुश्किल हैं, लेकिन एक एक चीज़ मैंने क्लियर कर दी, तीन तीन चार चार वीडियोज़ एक ही टॉपिक पे बना दी हैं, तो अब आपको ये अच्छे से क्लियर करना चाहिए। Thank you very much.